हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। बात करेंगे अपने 9th class के वार्षिक परीक्षा के सिलेबस के बारे में। ये वार्षिक परीक्षा का है, अर्धवार्षिक का भी आएगा आपके एग्ज़ाम से थोड़े समय पहले, तो उसका भी आपको पता लग जाएगा। जैसे आपके मॉडल पेपर वगैरह कुछ आएगा तो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और जो आपके अभी वार्षिक परीक्षाएँ हुई थी 2023 में क्लास नाइन्थ की, उनके आपके हर सब्जेक्ट के कम से कम 10 से 15 पेपर है वो अपलोड है अपने इस चैनल पे सोल्यूशन के साथ, तो आप चेक कर सकते हैं। सभी subject Hindi, English, math, science, SST, मतलब सभी सब्जेक्ट के पेपर हैं वो आप चेक कर सकते हैं। और आपके सिलेबस में आप जानते हैं कि 30% की, लगभग 30% की कमी की गई है, ठीक है ना। इस वीडियो में तो हम जानेंगे कि आपके कौन सा चैप्टर आएगा, कितने नंबर का आएगा, व्याकरण क्या रहेगी उसके बारे में। लेकिन जो 30% की कमी हुई है उसके वीडियो भी अपने इस चैनल पे अपलोडेड है, वो सारे आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट मिलेगी, वहाँ पे आपके सभी सब्जेक्ट के, चाहे हिंदी हो, गणित हो, विज्ञान हो, विज्ञान में कौन कौन सा पाठ और कौन से पाठ के बीच में से कौन सा टॉपिक हटाया, प्रश्नावली कौन से पॉइंट, कौन सी पूरी प्रश्नावली डिलीट हुई, सारे आपको एकदम बेहतरीन ढंग से समझाए हुए सारे वीडियो आप देख सकते हैं। बात करेंगे इस वीडियो में अपने हिंदी के जो 100 नंबर का पेपर आएगा अपने वार्षिक में, उसकी अंक योजना के बारे में। तो देखिए कि पहले आपके अपठित बोध आएगा 15 नंबर का, ये कैसे रहेगा उसका भी आगे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। रचना है वो 15 नंबर की है, व्यवहारिक व्याकरण वो 15 की है, और आपकी दो किताबें हिंदी की, एक क्षितिज भाग एक है, दूसरी कृतिका भाग एक है। क्षितिज भाग दो और कृतिका भाग दो आपको 10वीं में पढ़ने को मिलेगी, ठीक है। तो ये जो होगी आपकी क्षितिज भाग एक, ये 40 नंबर की है, कृतिका भाग एक ये आपके 15 नंबर की बुक है, ठीक है। अब इसमें अंक भार कैसे रहेगा देखिए, अपठित बोध समझिएगा इसको कि एक आपके अपठित का मतलब होता है आपके किताब में से वो नहीं होगा, ठीक है ना। आपके इंग्लिश का सभी का सिलेबस आपको यहाँ पे बेहतरीन ढंग से मिल जाएगा, सारे वीडियोस अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ठीक है। अपठित गद्यांश, इसमें 8 बहुचयनात्मक प्रश्न, आप समझते होंगे बहुचयनात्मक मतलब हो गया मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, एमसीक्यूज है ना। कहने का मतलब आपको एक पैसेज मिलेगा, उसमें 8 ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन मिलेंगे 8 नंबर के, ठीक है। एक मिलेगा आपको काव्यांश जिसमें 7 बहुचयनात्मक प्रश्न मिलेंगे, 7, ठीक है ना। ये 7 नंबर हो गए। काव्यांश का मतलब कविता टाइप हो गया, गद्यांश मतलब कहानी टाइप है, ठीक है। फिर आपके रचना है वो 15 नंबर के, तो इसमें कैसे है देखिए कि आपको एक आधुनिक विषय पर 200 शब्दों में निबंध लिखना होगा, ठीक है, जिसमें विकल्प मिलेगा आपको। विकल्प मतलब आपके पास ऑप्शन रहेगा, 4 निबंध मिलेंगे, चारों में से कोई एक आपको करना है 200 शब्दों में, और 6 नंबर का वो आपके रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद में क्या है आपके संवाद या पत्र लेखन, ठीक है ना, या तो संवाद लेखन आता है या पत्र लेखन, इसमें भी ऑप्शन है, या तो पत्र लेखन एक हो सकता है, दूसरा ऑप्शन में संवाद लेखन हो सकता है, या दोनों ही पत्र लेखन ऑप्शन में हो सकते हैं, दोनों ही संवाद ऑप्शन में हो सकते हैं, ठीक है। ये पाँच नंबर का रहेगा। और ध्यान रखिए आपके जो अर्धवार्षिक होगा बिल्कुल इसी टाइप का रहेगा, थोड़े से इसमें अंक कम कर दिए जाएंगे, ठीक है ना, लेकिन उसका एग्जाम से पहले आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। इस यूट्यूब चैनल पे आपको हर आपकी क्लास की ऑथेंटिक न्यूज़ मिलेगी, इसलिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें, ठीक है ना। और एग्जाम के टाइप तो आपको यहाँ पे खूब सारे पेपर मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। प्रतिवेदन रिपोर्ट लेखन ये आपके आएगा सौ शब्दों का चार नंबर का। फिर है व्यावहारिक व्याकरण, ये पंद्रह नंबर की है। इसमें देखिए पहला टॉपिक, अच्छा प्रश्नों का भी यहाँ दे रखा कि आठ रिक्त स्थान वाले होंगे, तीन अति लघुत्तरात्मक, कहने का मतलब बहुत ही छोटे, दो लघुत्तरात्मक प्रश्न होंगे, ठीक है। अब ऐसे प्रश्नों को बांट दिया और टॉपिक कौन कौन से उससे पूछे जाएंगे, देखिए शब्द निर्माण जिसमें उपसर्ग प्रत्यय, विशेषण, लिंग, वचन, ये रहेगा तीन नंबर का, ठीक है। अब परसर्ग या कारक ने का क्रिया पर प्रभाव, ये रहेगा तीन नंबर का। वाक्य रचना जिसमें सरल संयुक्त वाक्य होंगे तीन नंबर। पर्यायवाची विलोम शब्द, श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द, ये रहेंगे तीन नंबर के। मुहावरे ये रहेंगे तीन नंबर के। ध्यान रखिए यही टॉपिक आपके जो पिछला सेशन था दो हज़ार बाईस तेईस उसमें थे और यही आपके तेईस चौबीस में रहने वाले हैं। तो इसके लिए आपको प्रैक्टिस पेपर खूब सारे अपलोडेड है अपने चैनल पे, जो अभी अभी ख़त्म हुए थे एग्ज़ाम उनके, ठीक है, ईयरली पेपर और हाफ ईयरली भी आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे, ठीक है। आगे देखिए अब अपनी जो किताबें हैं वो आती है, दोनों मिला के होते हैं फिफ्टी फाइव, पचपन अंक की, ठीक है। चालीस की किताब पहली है, दूसरी है पंद्रह की। तो इसमें क्या रहेगा देखिए, एक तो गद्यांश मिलेगा पाठ के आधार पे, दो में से गद्यांश एक करना होगा छः नंबर का, ठीक है। दूसरे में क्या रहेगा, दूसरे में पद्यांश मिलेंगे दो, उनमें से कोई एक करना होगा, उसमें भी छः नंबर मिलेंगे, ठीक है। फिर है छः अति लघुत्तरात्मक प्रश्न होंगे, तीन गद्य खंड से और तीन ही पद्य भाग से होंगे, दो दो नंबर के प्रश्न होंगे, ठीक है। छः सॉरी एक एक नंबर के होंगे, क्यों छः अंक है और छः प्रश्न है, ठीक है। फिर पांच लघुत्तरात्मक प्रश्न जो तीन गद्य से दो पद्य से होंगे दस नंबर, ठीक है ना। पांच सवाल दस नंबर मतलब दो दो नंबर के सवाल मिलेंगे। फिर एक दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न होगा, गद्य और पद्य दोनों में विकल्प के साथ होगा तीन नंबर का। किसी एक रचनाकार का परिचय, चाहे लेखक हो चाहे कवि हो, दोनों में से आ सकता है, कवि का भी पूछ सकते हैं लेखक का भी पूछ सकते हैं, चार नंबर का होगा, ऑप्शन रहेगा आपके पास, दोनों में से किसी एक को लिखना होगा आपको, ठीक है। फिर एक निबंधात्मक प्रश्न गद्य और पद्य दोनों में से विकल्प के साथ आएगा पाँच नंबर का एक बड़ा प्रश्न। फिर आपकी जो दूसरी कृति का भाग दो उसमें से देखिए तीन अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है, दो लघुत्तरात्मक प्रश्न है चार नंबर के, और एक दीर्घ उत्तरात्मक प्रश्न रहेगा जिसमें ऑप्शन रहेंगे मतलब विकल्प रहेगा और तीन नंबर का। फिर एक निबंधात्मक प्रश्न है विकल्प सहित, वो रहेगा पाँच नंबर का।
ठीक है ना। इस प्रकार आपके हिंदी का सिलेबस रहने वाला है, तो इसके अकॉर्डिंग ही आपको तैयारी करनी है, ठीक है। बाकी आपको इस चैनल पे आपके सभी सब्जेक्ट के सिलेबस जो डिलीट हुआ उसके वीडियोस पहले से ही अपलोडेड हैं, आप सारे देख सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक मिल जाएंगे, वहाँ पे जाके आप चेक करिएगा। और आपके अंक योजना बाकी सब्जेक्ट में क्या रहने वाली है, क्या-क्या टॉपिक पढ़ने हैं, उनके वीडियोस भी आपको सारे इस वीडियो की इस नीचे वाली प्लेलिस्ट में सब कुछ मिलेगा। नहीं तो वीडियो के जो एंड स्क्रीन होती है यहाँ पे भी आपको प्लेलिस्ट नज़र आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक अपनी तैयारी को शानदार करिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।